Hello everyone, welcome to StudyGlows. मेरा नाम है डॉक्टर सरिता। दोस्तों, pakistan के अरमान बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ पर एक और उसने अपनी इच्छा जाहिर की है। यहाँ आप देख सकते हैं, Pakistan seeks civilized and even-handed relationship with US like the one that exist between America and India. America के साथ pakistan अच्छे संबंध चाहता है। कैसे अच्छे संबंध? जैसे अच्छे संबंध अमेरिका के इंडिया के साथ है, भारत के साथ जैसे अच्छे संबंध है, वैसे ही बढ़िया संबंध pakistan की भी इच्छा है कि USA उसके साथ एक सभ्य संबंध स्थापित करें। अब बात यह भी है कि अगर आप Civilised relationship चाहते हैं तो आपको खुद को भी Civilised होने की ज़रूरत है। लेकिन pakistan जो है वो Civilised होने से रहा, तो pakistan चाह रहा है कि जिस तरीके से अमेरिका के संबंध यूके के साथ है और भारत के साथ है फिलहाल, उसी तरीके का relationship, एक हेल्दी और Civilised relationship अमेरिका का भी pakistan के साथ बने। तो इसके लिए pakistan को भी चाहिए कि पहले तो वो खुद की छवि सुधारे और खुद वो Civilised हो जाए। हालांकि यहाँ पर जो Imran Khan है, एक और बात यहाँ पे पॉइंट आउट करना चाह रहे हैं कि उनको इस बात से बहुत ज़्यादा निराशा है। किस बात की निराशा है कि भारत के साथ उन्होंने कई बार अच्छे संबंध स्थापित करने चाहे, कई तरीके से उन्होंने अप्रोच किया प्राइम, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र Modi के साथ उस टाइम जब ये नए नए पीएम बने थे pakistan के, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। तो अपना जो भारत के साथ इनका relationship है उस चीज़ को लेके इन्होंने निराशा भी जताई है कि एक तरफ ये यूएस के साथ एक हेल्दी relationship चाहते हैं, दूसरी तरफ ऐसा ही कुछ ये भारत के साथ भी चाहते हैं। लेकिन 2018 में जब इन्होंने अपना पदभार संभाला उसके बाद इन्होंने पीएम नरेंद्र Modi से भी इस बारे में अप्रोच की, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर जो दिख रहा है, जो इनकी कोशिश इन्होंने की, पता नहीं किस टाइप की कोशिश इन्होंने की, ये वही जानते हैं, और इस कोशिश का कोई रिजल्ट नहीं निकल पाया, इसीलिए इनके रिश्ते जो हैं भारत के साथ वो नॉर्मलाइज नहीं हो पा रहे हैं। देखिए, अभी अमेरिका के राष्ट्रपति Joe Biden का फ्राइडे को एक फेस टू फेस मीटिंग रहा अफगान काउंटर पार्ट अशरफ घनी के साथ। इसी चीज़ को जो pakistan के पीएम है Imran Khan, इस चीज़ को याद करते हुए वो ये बताते हैं कि कोई वक्त था कि जब यूएस के साथ इनके भी relationship यानी pakistan के relationship भी बढ़िया थे और pakistan भी अमेरिका के साथ एक पार्टनर था और पार्टनर बन के काम कर रहा था किसके अगेंस्ट? टेररिज्म के अगेंस्ट। तो ये वाकई में हैरानी करने वाली बात है कि अगर pakistan ऐसा कहे कि उसने कभी वार अगेंस्ट टेररिज्म यानी कि अफगान आतंकवाद के खिलाफ अगर उसने कभी युद्ध छेड़ा है तो ये अपने आप में हैरानी की बात है। तो इन ये पूरी तरीके से इस बात पे ध्यान दे रहे हैं कि इनके कैसे भी करके अमेरिका के साथ relationship अच्छे हो जाए। रिसेंटली हमने देखा कि अफगानिस्तान से जो यूएस मिलिट्री है वो डिपार्ट कर गई है और वो इलाका जो कि कॉन्फ्लिक्ट का रीज़न था अब वो इस्लामाबाद और अफगानिस्तान के कंट्रोल में है, यानी कि वहाँ पे जो भी मॉनिटरिंग का काम है ये दोनों मिलकर वहाँ पे इन्फ्लुएंस्ड है, इन दोनों का प्रभाव है। तो कैसे भी करके pakistan चाह रहा है कि अमेरिका के साथ इसके संबंध सुधरे।
तो यहाँ पर देखिए pakistan की एक और इच्छा सामने है। इच्छा क्या है कि pakistan तो एक सभ्य और Civilised relationship चाहता है दोनों कंट्री के बीच में, यानी कि अमेरिका और अपने बीच में, और साथ ही वो इम्प्रूव करता है, करना चाहता है अपने व्यापार relationship को, यानी कि जो व्यापारिक संबंध है इसके ट्रेडिंग relationship जो है इसको ये सुधारना चाहता है अमेरिका के साथ। शुरुआत में ही हमने देखा कि इसने अपने पूरे की पूरी अर्थव्यवस्था जो है वो चाइना के हाथ में दे दी। चाइना ने pakistan की बची खुची अर्थव्यवस्था की जो दुर्गति की वो हम सबके सामने है। और अब पता नहीं इनके पास व्यापार करने के लिए क्या है, ये किस चीज़ का व्यापार चाहते हैं, I don't know. तो फिर भी इन्होंने लिखा है कि ये इम्प्रूव करना चाहते हैं अपने व्यापारिक संबंध को किसके साथ, अमेरिका के साथ। तो बहुत बड़े बड़े ख्वाब ये अमेरिका को लेकर देख रहे हैं। देखिए यहाँ पर pakistan गवर्नमेंट को ये लग रहा है कि जो प्रॉब्लम है दो कंट्री के relationship में, ये मिसट्रस्ट की वजह से है। और पॉइंट क्या है इनका, आतंकवाद को लेकर। तो अमेरिका को ऐसा लगा कि pakistan की वो मदद कर रहा है इस प्रोस्पेक्ट में, लेकिन pakistan को ऐसा लगा कि उसे कहीं ना कहीं अमेरिका को इन्फ्लुएंस्ड कर लेना चाहिए अपनी तरफ, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। तो दो कंट्री के बीच में जो मिसअंडरस्टैंडिंग और मिसट्रस्ट डेवलप हुआ, ये कहीं ना कहीं दोनों के relationship को एक तरफा बना रहा था, यानी वन साइडेड relationship बना दे रहा था। और इस चक्कर में लगभग सत्तर हज़ार के आसपास पाकिस्तानी मारे गए और साथ ही साथ इनको डेढ़ सौ बिलियन की रकम का नुकसान भी हुआ। तो ओवरऑल क्योंकि देश पूरी तरीके से इनका डिस्टर्ब चल रहा था, हर तरफ बम्बार्डिंग हो रही थी और pakistan सरकार वो करने की कोशिश में थी जो वो नहीं कर पा रही थी। यानी कि अगर आप कोई चीज़ करने के लिए कैपेबल हो तो आप उसे कीजिए, अगर आप कोई चीज़ करने के लिए कैपेबल नहीं हो तो सीधी सी बात है उसका आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। तो यहाँ पर pakistan ये इस बात को महसूस भी कर रहा है कि उनकी इस गलती की वजह से, यानी कि जिस तरीके से उन्होंने अपनी क्षमता से हटकर जो काम किया, यानी कि जो उनकी क्षमता नहीं थी उस क्षमता से बाहर होकर जो उन्होंने काम किया, इसका सबसे ज़्यादा खामियाजा भुगतना पड़ा pakistan को। pakistan यहाँ पर देख सकते हैं कि paid a heavy heavy price for this relationship. इस relationship का इसको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ। And the US thought Pakistan had not done enough. और अमेरिका का ये मानना है कि pakistan को जो करना था pakistan वो करने में पर्याप्त नहीं रहा, वो सक्षम नहीं रहा। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई, जिस वजह से इनका relationship एक तरफा रह गया और कहीं ना कहीं एक निगेटिव वे में चला गया। अब इसी निगेटिव वाले relationship को pakistan यानी Imran Khan जो है वो पॉजिटिव ट्रैक देना चाहते हैं। Imran Khan ने अपने इंटरव्यू में ये भी कहा कि जब अमेरिका की जो मिलिट्री है वो अफगानिस्तान से बाहर जाने लगी तो तालिबान लोगों को लगा कि वो युद्ध जीत गए हैं, यानी कि उन्होंने इस चीज़ का दावा किया कि उनको विक्ट्री मिल चुकी है। लेकिन Imran Khan उनको ये भी बता देना चाहते हैं कि ये कोई जीत नहीं है, ठीक, ये युद्ध जीत लिया ऐसा उनको नहीं सोचना चाहिए।
बल्कि इनको शांति से काम लेना चाहिए और किसी भी तरीके का कोई भी मिलिट्री ऑपरेशन इनको जीत के लिए नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो इससे सिर्फ एक कोल्ड वार की सिचुएशन बनेगी, गृह युद्ध की ही संभावना रहेगी। यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि अमेरिका के साथ pakistan कैसा relationship चाह रहा है, इसका अफगानिस्तान के साथ क्या relationship है। और जब क्वेश्चन पूछा गया जम्मू कश्मीर को लेकर, यानी कि भारत को लेकर जब क्वेश्चन पूछा गया इस मामले में कि उनके relationship क्या है, तो जब भारत के relationship के बारे में बात आता है तो मुद्दा सीधा यानी कि जो क्वेश्चन उठता है वो कश्मीर को लेकर उठता है। तो कश्मीर को लेकर कभी भी शांति नहीं हो सकती है, इनका ये मानना है कि इसी तरीके का संघर्ष होता रहेगा। ये क्यों चाह रहे हैं ऐसा संघर्ष हो? तो इनके साथ जो मेन प्रॉब्लम है वो 2019 में जो जम्मू और कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बना दिया गया, उसके बाद से हम लोगों ने देखा कि pakistan को किस लेवल की मिर्ची लगी। तो इसी वजह से इनको लग रहा है कि ये कुछ ऐसे रीज़न है जिस वजह से भारत और pakistan के बीच का जो संबंध है ये तनावपूर्ण रहा और बिगड़ गया। हालांकि ये वजह नहीं है, भारत pakistan का रिलेशन जो है वो बहुत ही शुरुआत में ही, यानी कि जब भारत जब से आज़ाद हुआ तब से ये प्रॉब्लम इस relationship में है, ज़मीनी विवाद जो है ये तब से चली आ रही है। लेकिन उनको ऐसा लग रहा है कि इस तरीके के जो संघर्ष चल रहे हैं या इस तरीके का जो भारत निर्णय ले रहा है उस वजह से भारत और pakistan के relationship जो है कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा पीसफुल नहीं रह पाएंगे, क्योंकि ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कॉन्फ्लिक्ट को फास्टर कर रही है, जो कॉन्फ्लिक्ट को बढ़ा रही है। हालांकि भारत ने ऐसा कहा है कि अगर pakistan एक नॉर्मल relationship चाहता है, क्योंकि वो हमारा पड़ोसी देश है, तो हम उसके साथ एक नॉर्मल relationship रख सकते हैं। इसके लिए उसको कुछ बढ़िया और एक हेल्दी एनवायरनमेंट तैयार करना होगा। ये हेल्दी एनवायरनमेंट कैसा रहेगा? ये हेल्दी एनवायरनमेंट आपका टेरर फ्री रहेगा, वायलेंस फ्री रहेगा और हॉस्टिलिटी फ्री रहेगा, ठीक है। तो यानी कि आतंक से मुक्त वातावरण अगर है, हिंसा से मुक्त वातावरण है, तो ऐसे में एक अच्छा और हेल्दी relationship pakistan और भारत के साथ भी बन सकता है। यहाँ पर Imran Khan ने इस बात का क्लेम भी किया है अपने एक इंटरव्यू में कि अगर भारत में कोई दूसरी सरकार होती, यानी कि वर्तमान जो सरकार है Modi की, अगर इसके अलावा कोई दूसरी सरकार होती तो भारत के साथ हर जगह, यानी कि जिस भी तरीके के डिफरेंसेस बने हुए हैं भारत pakistan में, उसको सॉल्व किया जा सकता था सिर्फ वार्तालाप के माध्यम से। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि in the interview Khan also claimed that Pakistan would have had a better relationship with India if it had a different government. अगर दूसरी सरकार, जो वर्तमान की सरकार नहीं है, कोई दूसरी सरकार अगर भारत में होती, तो आप सब भी दोस्तों समझ सकते हैं कि कौन सी दूसरी सरकार भारत में होती अगर Modi सरकार नहीं होती। And they would have resolve all their differences through dialogue, यानी कि वार्तालाप करके बातचीत की टेबल में ही जितने डिफरेंसेस होते या जो भी मुद्दे हैं जो कि कॉन्फ्लिक्ट का रीजन बने हुए हैं भारत pakistan को लेके, ये सब कुछ सुलझ चुके होते अगर कोई दूसरा नेता होता है, यानी कि कोई दूसरी गवर्नमेंट होती, ऐसा कहना है Imran Khan का।
मेरा तो ये मानना है दोस्तों कि pakistan को पहले अपने हालात सुधारने चाहिए और साथ ही Imran Khan को सबसे पहले अपने संबंध अपने देशवासियों के साथ सुधारना चाहिए, उसके बाद इनको बाकी कंट्री के बारे में सोचना चाहिए अपने संबंध अच्छे करने के लिए, हेल्दी और हाइजीन बनाने के लिए। तो फिलहाल here is the end of this lecture. Thank you so much for your attention. और दोस्तों आज रात नौ बजे आपको आना है लाइव। क्यों? क्योंकि बहुत बड़ा सरप्राइज आपका वेट कर रहा है StudyGlows पर।